हेलो दोस्तों, आप देख रहे हैं sport Cricket चैनल और आज की इस बात करने वाले हैं psl 2023 की। जैसे आपको पता ही होगा, पाकिस्तान सुपर लीग शुरू हो रहा है। थर्टीन फरवरी से पहला मैच खेला जाएगा, जो कि खेला जाएगा Multan Sultan और Lahore Qalandars के बीच में। तो उसी मैच का इस वीडियो में हम लोग Preview करेंगे, प्रेडिक्शन करेंगे, तो जरूर से इस वीडियो को पूरा एंड तक देखिए। तो भाई शुरुआत करता है Lahore Qalandars की टीम के साथ। पिछले साल के चैंपियंस थे, इस साल डिफेंडिंग चैंपियंस के तौर पर उतरेंगे। पिछले साल फाइनलिस्ट यही दो टीमें रही थी, Multan Sultan और Lahore Qalandars के बीच में फाइनल हुआ था। Lahore Qalandars ने उस बाजी को मारा था और पिछले साल के चैंपियंस बने थे। तो इस साल भी Lahore Qalandars उसी तरीके का परफॉर्मेंस दिखाना चाहेंगे। टीम का कॉम्बिनेशन वैसे इस साल भी मुझे अच्छा लग रहा है। फखर जमान के साथ अब्दुल्ला शफीक इनकी एक्सपेक्टेड प्लेइंग इलेवन में ओपन करेंगे। जॉर्डन कॉक्स के तीन पे खिलाना चाहेंगे। जॉर्डन कॉक्स की अवेलेबिलिटी पे हालांकि शुरुआत में थोड़े से कंसर्न्स है, अगर वो अनअवेलेबल होता है तो जॉनसन चार्ल्स या फिर शे होप को भी टीम खिला सकती है। पर जिस तरीके का जॉर्डन कॉक्स का लंका प्रीमियर लीग में फॉर्म चल रहा था और उससे पहले भी वो अच्छा Cricket खेल के आ रहे हैं, तो उनका ना होना टीम के लिए एक थोड़ा सा डाउन पॉइंट हो सकता है। फिर उसके बाद टीम के पास हुसैन तलत, सिकंदर रजा, लियम डॉसन है, राशिद खान भी है। स्पिन डिपार्टमेंट इन्हें इन्हें ही संभालना होगा। फिर उसके बाद बॉलिंग में जमन खान, अहमद दनियाल, हारिस रऊफ और कप्तान शाहीन शाह आफरीदी है। पेस अटैक भी बढ़िया है, स्पिन अटैक भी बढ़िया है। बैटिंग ऑर्डर उतना ज़्यादा मजबूत मुझे नहीं लगता है, हालांकि फिनिशर्स की टीम के पास कमी नहीं है। बात की जाए Multan Sultan की, तो पिछले साल ये टीम भी रनर्स अप रही थी और पिछले दो तीन सीजन से इस टीम ने लगातार अच्छा परफॉर्म किया है। कंसिस्टेंटली टीम अच्छा परफॉर्म करती आ रही है। इस साल भी ये ऐसा ही बढ़िया प्रदर्शन कंटिन्यू रखना चाहेंगे। Multan Sultan की भी एक्सपेक्टेड प्लेइंग इलेवन की बात कर लेते हैं तो कप्तान मोहम्मद रिजवान के साथ शान मसूद ओपन करेंगे। ओपनिंग पेयर मुझे इनका काफी अच्छा लग रहा है, स्टेबल ओपनिंग पेयर है, मेरे ख्याल से ये टीम को अच्छी शुरुआत करके देंगे। दोनों ही मुझे इस टूर्नामेंट में लंबे रन बनाएंगे, बड़ी पारियों की आप दोनों से ही उम्मीदें कर सकते हैं। दोनों ही टेक्निकली काफी करेक्ट बल्लेबाज है और मुझे ये टीम को अच्छी शुरुआत इस पूरे टूर्नामेंट में थ्रू आउट प्रोवाइड करेंगे। और इस ओपनिंग पेयर को कॉम्प्लीमेंट करने के लिए टीम के पास मिडल ऑर्डर में बहुत ज्यादा फायर पावर है। Rilee Rossouw, Khushdil Shah, Kieron Pollard, Tim David जैसे बल्लेबाज उनके पास मिडल ऑर्डर में है। ओपनिंग पेयर इन्हें स्टेबल शुरुआत देगा, शायद उतनी तेज शुरुआत ना दे पाए, पर मिडल ऑर्डर में इनके पास बहुत ज्यादा फायर पावर है, तो बैटिंग यूनिट मुझे इनका बहुत ज्यादा जबरदस्त नजर आ रहा है। बॉलिंग में इनके पास शाहनवाज दहानी, मोहम्मद सरवार, जॉशुआ लिटल, समीन गुल, अमाद भट्ट जैसे बॉलर्स है, तो बॉलिंग अटैक भी इनका अच्छा है। शाहनवाज दहानी, जॉशुआ लिटल के ऊपर ये टीम काफी ज्यादा डिपेंड करेगी। दो अच्छे पेसर्स इनके पास है, पर बैटिंग ऑर्डर मुझे इस टीम की खासा ताकत नजर आ रहा है। वैसे ये मैच Multan Sultan के होम ग्राउंड पर भी खेला जाएगा, तो मुल्तान के लिए एडवांटेज होगी। मुल्तान की पिच की बात की जाए तो वैसे तो ट्रेडिशनली थोड़ी सी स्लो पिच रहती है, पर क्योंकि टूर्नामेंट की शुरुआत है तो मुझे नहीं लगता है यहाँ पे ज़्यादा स्लो पिच हमें देखने को मिलेगी। बैटिंग के लिए एक ठीक ठाक पिच हमें देखने को मिलेगी, फ्लैट पिच आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं। हालांकि फिर भी ज़्यादा हाई स्कोर का मैच मेरे ख्याल से नहीं रहेगा। वन सेवेंटी के आसपास का टारगेट यहाँ पे बहुत बढ़िया टारगेट होगा। एक सौ साठ के आसपास का मुकाबला भी यहाँ पे इंटरेस्टिंग मैच हो सकता है। टूर्नामेंट का पहला ही मैच है तो पार स्कोर प्रेडिक्ट करना आसान नहीं होगा, तो टॉस जीतकर पहले बॉलिंग करना ही ज़्यादा बेहतर ऑप्शन रहेगा। और इस मैच में मेरे ख्याल से टारगेट चेस करने वाली टीम के मैच जीतने के ज़्यादा चांसेस रहेंगे, तो जो भी टीम टॉस जीतेगी उसे पहले बॉलिंग करनी चाहिए। Match prediction की बात की जाए तो Multan Sultan का बैटिंग ऑर्डर मुझे बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त नजर आ रहा है। Lahore Qalandars की टीम भी बढ़िया है, पर मेरे ख्याल से इस मैच को Multan Sultan जीतेंगे। तो मेरा Match Prediction रहेगा psl के पहले मैच के लिए Multan Sultan. अब अपनी राय जरूर से कमेंट सेक्शन में बताइए। इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना ना भूलें। जय हिंद।